नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Jrf hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई तीन कर रहे हैं और इसमें हमने अपने दो पार्ट कर लिए थे जो साहित्यशास्त्र के अंतर्गत आते हैं। देखिए, जिसमें हमने साहित्यशास्त्र के अंतर्गत आने वाले जो प्रमुख संस्कृत के आचार्य हुए हैं उनके बारे में discuss कर लिया था कि कौन-कौन से साहित्यशास्त्र के अंतर्गत अंतर्गत जो प्रमुख संस्कृत के आचार्य हैं वो आते हैं, उनका जन्म स्थान और उनकी जो प्रमुख रचनाएँ और उनके जो समय अवधि है वो कौन सी है, ये सब चीज़ें हमने discuss कर ली हैं। तो अगर आपने अभी तक वो वाले दो लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जो हमारी इकाई तीन के नाम से प्लेलिस्ट बनी है उसको जाके देख सकते हैं, वहाँ पर हमने कंप्लीट उनको discuss किया हुआ है। आज हम इसका जो थर्ड पार्ट लेकर आए हैं, देखिए इसमें हम पढ़ेंगे आपका जो काव्य के लक्षण आते हैं साहित्यशास्त्र के अंतर्गत। जो भी चीज़ें हमने पहले लेक्चर में पढ़ी थी कि साहित्यशास्त्र क्या है, जो भी काव्य के आपके चाहे लक्षण हो, चाहे प्रयोजन हो या काव्य हेतु हो, ये जो सारी चीज़ें हैं, ये चीज़ें किसके अंतर्गत आती हैं, साहित्यशास्त्र के अंतर्गत आती हैं। और इसमें हम आज सबसे पहले जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे काव्य लक्षणों के बारे में। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की, और सबसे पहले हम जान लेते हैं काव्य लक्षण क्या चीज़ है। तो देखिए, लक्षण शब्द से ही सीधा सा अर्थ पता चल रहा है कि किसी भी चीज़ के जी जहाँ से हमें लक्षण प्रतीत होते हों उसको क्या कहा जाता है। लक्षण मतलब कि ऐसी कोई चीज़ जिससे हमें किसी चीज़ की जानकारी उपलब्ध हो सके, वही क्या है, वो लक्षण माना जाता है। तो यहाँ पर देख लेते हैं हम कि क्या चीज़ें कह रहे हैं ये कि काव्य के अनेक लक्षण विद्वानों, कवियों और साहित्य ने दिए हैं। तो देखिए, अलग-अलग विद्वान अलग-अलग तरीके से इसको निर्धारित करता है कि ये लक्षण हो सकते हैं या इनको हम काव्य के लक्षण कह सकते हैं कि ये ये चीज़ें काव्य के लिए उपयोगी हैं या ज़रूरी हैं, इनसे मिलकर काव्य बनता है। ठीक है, तो अलग विद्वान हैं, अलग कवि हैं, अलग जो है सहृदय मतलब जिसने उसको आत्मसात किया है उसने भी काव्य को परिभाषित किया है। यह लक्षण अगणित हैं। अगणित का मतलब कि ये अनगिनत लक्षण है काव्य के। काव्य का स्वरूप यद्यपि इन लक्षणों में बंद नहीं पाता, फिर भी इन लक्षणों के अध्ययन से हम उसके विविध रूपों और तत्वों को हृदयंगम कर सकते हैं। तो देखिए क्या कह रहे हैं यहाँ पर कि काव्य का जो स्वरूप है इन लक्षणों में वो बंद नहीं पाता। किस प्रकार से बंद नहीं पाता? देखिए, जिस तरीके से हम कह सकते हैं कि ईश्वर क्या है, अलग-अलग व्यक्ति अलग-अलग तरीके से उसको परिभाषित कर, करता है, लेकिन कोई भी सटीक परिभाषा उसकी नहीं देता है। ठीक है ना, लेकिन फिर भी वो क्या है, वो कहीं ना कहीं है, उस चीज़ को मानते हैं सारे लोग। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पर भी क्या है कि काव्य क्या है, वो अलग-अलग तरीके से अलग-अलग लोगों ने व्याख्यायित उसको किया है, लेकिन वो एग्जैक्ट हम ये नहीं कह सकते कि यही चीज़ है। तो यही कहने का मतलब है कि अलग-अलग रूपों और तत्वों को हृदयंगम उसमें कर सकते हैं। तो देखिए, काव्य के लक्षणों के संदर्भ में भारतीय संस्कृत आचार्यों हिंदी विद्वानों और पाश्चात्य चिंतकों ने अलग अलग परिभाषाएं दी हैं। तो देखिए, आपके संस्कृत के आचार्य हुए हैं, उन्होंने अलग परिभाषाएं दी हैं, हिंदी के जो आचार्य हुए हैं उन्होंने अलग परिभाषाएं दी हैं, या फिर आपके जो पाश्चात्य विचारक हैं या पाश्चात्य जो चिंतक हैं उन्होंने अलग अलग तरीके से काव्य को परिभाषित किया है या काव्य के लक्षणों को माना है। तो कौन कौन से वो काव्य के लक्षण हैं, आज हम इसमें पढ़ेंगे। जितने भी हमारे जो संस्कृत के प्रमुख आचार्य हुए हैं जिन्होंने काव्य के लक्षणों के बारे में थोड़ी बहुत चीज़ें कही हैं, वो हम सारी की सारी आज देखेंगे कि किस आधार पर जो काव्य की परिभाषा दी जा सकती है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले इसमें हम देख लेते हैं जो आपके संस्कृत के काव्य लक्षण हैं वो कौन-कौन से हैं। तो देखिए, संस्कृत की जब हम बात करते हैं आचार्यों की, तो सबसे पहला जो नाम आता है वो भरत मुनि का आता है। तो यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि जो आचार्य भरत मुनि थे उनकी जो प्रसिद्ध रचना थी नाट्यशास्त्र, और भरत मुनि का समय हमने पहले ही discuss कर लिया था कि वो दूसरी शताब्दी के आसपास थे। इनकी जो प्रमुख कृति है देखिए काव्य शास्त्र, सॉरी नाट्यशास्त्र। तो इनकी जो प्रथम काव्यशास्त्रीय ग्रंथ नाट्यशास्त्र को ही माना जाता है कि जो काव्यशास्त्र का पहला ग्रंथ माना जाता है वो किसको माना जाता है, नाट्यशास्त्र को माना जाता है। और इसमें काव्य लक्षण न देकर नाटक को काव्य का एक रूप माना गया है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है कि आपका जो पहला ग्रंथ किसको माना जाता है, भले ही नाट्यशास्त्र को माना जाता हो काव्य शास्त्र के अंतर्गत, लेकिन इसमें काव्य के जो लक्षण हैं उसको परिभाषित नहीं किया गया है, बल्कि नाटक को क्या कहते हैं, ये काव्य का एक रूप मानते हैं। तो ये चीज़ हमने पहले ही लेक्चर में discuss कर ली थी कि काव्य के अंतर्गत किस चीज़ को लेते हैं। दो चीज़ों को लेते हैं, आपका दृश्य काव्य और श्रव्य काव्य। तो दृश्य काव्य में जो नाटक आता था उसका जिक्र इन्होंने इसमें किया हुआ है। ठीक है, तो ये क्या मानते हैं कि नाटक को इन्होंने काव्य का क्या माना है, एक रूप माना है। और काव्य के विभिन्न तत्वों कौन कौन से हैं देखिए, जैसे गुण हो गया, रीति हो गया, अलंकार हो गया, रस हो गया। रीति तो नहीं है इसमें, लेकिन रस, गुण, अलंकार और भाव, जो इनकी प्रसिद्ध पंक्ति भी आपको देखने को मिलती है, है ना, विभावानुभाव, व्यभिचारी भाव, संयोगादर्श निष्पत्ति, तो उसमें ये सारी चीज़ें हैं। ठीक है, उनका विवेचन किया गया है, है ना, किसमें, आपकी जो नाट्यशास्त्र है। लेकिन काव्य लक्षणों की इन्होंने चर्चा वहां पर नहीं की है, लेकिन फिर भी कह सकते हैं कि ये चीज़ें इन्होंने मानी है कि काव्य में वो चीज़ें ज़रूरी हैं। ठीक है, पर उसका मुख्य बल अभिनय पर है। तो देखिए अभिनय कहाँ पर होता है, वो नाटक में ही होता है। तो इसलिए ज़्यादातर जो नाट्यशास्त्र में किस चीज़ पर बल दिया गया है, अभिनय पर बल दिया गया है। और जो भी आपके गुण, अलंकार, रस, भाव इत्यादि हैं, इसका इसमें वर्णन किया गया है नाट्यशास्त्र में, लक्षणों में इसमें चर्चा नहीं की गई है। तो ये था आपका जो पहले आचार्य हुए हैं भरत मुनि, नाट्यशास्त्र में क्या-क्या चीज़ें रखी उन्होंने। ठीक है, अब जो आपके संस्कृत के अन्य जो आचार्य आते हैं, देखिए उन्होंने आपके जो काव्य लक्षण हैं उनको तीन आधारों पर बांटा है। तो देखिए तीन आधार इसके कौन-कौन से उन्होंने रखे हैं। शब्दार्थ के आधार पर, मतलब शब्द और अर्थ के आधार पर काव्य को उन्होंने, काव्य लक्षणों को उन्होंने व्याख्यायित किया है। तो देखिए कौन-कौन से ऐसे हैं, जैसे आपके आचार्य भामह हो गए, रुद्रट हो गया, वामन हो गया, कुंतक हो गया, फिर उसके बाद देखिए आपके जैसे मम्मट हो गया, है ना, आनंदवर्धन, राजशेखर इत्यादि। ये जो आपके संस्कृत के आचार्य हुए हैं, इन्होंने शब्दार्थ के आधार पर क्या किया है, आपका काव्य के लक्षणों को परिभाषित किया है। तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है। आप चाहे तो वीडियो को पीछे करके, बैक करके देख सकते हैं, सुन सकते हैं एक बार फिर से कि कौन-कौन से कवि मैंने शब्दार्थ के आधार पर रखे हैं। ठीक है, हो सकता है इस तरीके से पूछा जाए कि काव्य लक्षण को आधार, तीन आधारों पर इसका किया जाता है, ठीक है, परिभाषित, और कौन से जो है शब्दार्थ के आधार पर इसको व्याख्यायित करते हैं। तो शब्दार्थ के आधार पर मैंने अभी आपको बता दिए, ठीक है, भामह, मम्मट वगैरह वगैरह जो भी हैं। और दूसरे जो आते हैं आपके देखिए शब्द के आधार पर, शब्द के आधार पर जो महत्वपूर्ण नाम है वो है आचार्य दंडी का। और दंडी के साथ साथ ही आपके जो दूसरे महत्वपूर्ण संस्कृत के आचार्य हुए, देखिए जो आखिर में हमने पढ़े थे पंडित राज जगन्नाथ, जिनका समय 18वीं शती के आसपास था। तो ये दो प्रमुख नाम आते हैं शब्द के आधार पर। देखिए पहले थे शब्दार्थ के, मतलब जहां पर शब्द और अर्थ दोनों हों, लेकिन जो दूसरे वाले हैं जिन्होंने किस आधार पर किया है, शब्द के आधार पर संस्कृत के जो काव्य लक्षण हैं, ठीक है, इन्होंने शब्द के आधार पर किए हैं, है ना, वो हैं केवल दो, दंडी और जगन्नाथ। और तीसरे आते हैं आपके देखिए रस और ध्वनि को जिन्होंने आधार माना है, तो इसमें जो दो प्रमुख नाम है वो है विश्वनाथ और भोजराज। तो ये रस और ध्वनि को ही क्या मानते हैं, काव्य के लक्षणों का आधार मानते हैं। ठीक है, तो ये तीन चीजें हैं, इसके आधार पर काव्य के लक्षण किए जाते हैं परिभाषित संस्कृत आचार्यों के द्वारा। ठीक है, हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए, वो मैंने आपको बता दिया है। तो अब हम विस्तार से जानते हैं कि जो आपके काव्य लक्षण हैं वहाँ उनको हम कैसे समझें। तो सबसे पहले देखिए काव्य की जो प्राचीन परिभाषा मिलती है वो कहाँ पर मिलती है, अग्नि पुराण में मानी जाती है या मानी जा सकती है, क्योंकि यहाँ पर काव्य के लक्षणों को एक तरीके से व्याख्यायित करना शुरू कर दिया गया था। तो देखिए जिसमें काव्य की परिभाषा की दी, क्या दी गई है काव्य पुराण आपके अग्नि पुराण में, ये कहते हैं कि संक्षेपाद वाक्य वाक्यम इष्टार्थ व्यवच्छिन्ना पदावली। ठीक है, यहाँ पर देखिए संक्षेपाद वाक्यम इष्टार्थ व्यवच्छिन्ना पदावली काव्यम सफुद्रालंकारः गुणदोषवर्जितम। तो ये चीजें क्या हैं, ये आपके अग्नि पुराण में वर्णित हैं। तो देखिए इसका अर्थ क्या हुआ कि संक्षेप में इष्ट अर्थ प्रकट करने वाला वाली जो पदावली से युक्त ऐसा वाक्य है, ऐसा वाक्य क्या है, काव्य है जिसमें अलंकार प्रकट हों। ठीक है, देखिए कौन कौन सी चीजें इसमें बता रहे हैं, ये अलंकार प्रकट हों और जो दोष रहित और गुण युक्त हों।
दो चीज़ें हैं इसमें देखिए, कौन दोष रहित भी है और आपका गुणयुक्त हैं। इस परिभाषा से हमें मेनली कितनी बातें मिलती हैं, देखिए पांच बातें मिलती हैं। एक तो आपका आपका जो इष्ट अर्थ है, ठीक है, फिर उसके बाद दूसरी जो इसमें चीज़ आती है देखिए, जो पांच बातों में से आपका संक्षिप्त, तो पहले ही बात कही गई है कि आपका जो संक्षिप्त वाक्य होना चाहिए, संक्षिप्त संक्षेपाद वाक्य लिखा है ना, तो संक्षिप्त वाक्य। उसके बाद अलंकार, ठीक है, तो अलंकार है, साथ ही साथ गुण और दोषों की भी इसमें बात की गई है, जो यहाँ पर देखिए आपको दिख जाएगा, गुण अवदोषो वर्जितम। तो ये पांच चीज़ें इसमें समाहित मानी जाती हैं, ठीक है। तो एक बार फिर से मैं बता देता हूँ, इष्टार्थ, संक्षिप्त वाक्य, अलंकार, गुण और दोष। तो ये पांच बातें कहाँ पर हैं? अग्नि पुराण में वर्णित की गई हैं काव्य लक्षण के संबंध में, ठीक है। तो इनको आपने याद रखना है कि सबसे पहली परिभाषा कहाँ पर मिलती है काव्य की? अग्नि पुराण में। नाट्यशास्त्र क्या है? ये पहला काव्यशास्त्रीय ग्रंथ है, लेकिन यहाँ पर आपको कोई भी परिभाषा लक्षण से रिगार्डिंग नहीं मिलती है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं जो आचार्य भामह के, सॉरी, आचार्य जो आपके भरत मुनि हुए हैं, उनके बाद जो प्रमुख नाम आता है देखिए वो किसका आता है? भामह का आता है। ये हमने पहले भी पढ़ लिया था। और भामह का जो समय है देखिए वो क्या है, वो छठवीं शती माना जाता है। इनकी जो प्रसिद्ध रचना कौन सी है देखिए, ये है काव्यालंकार, ठीक है। और काव्यालंकार में इन्होंने क्या चीज़ कही है देखिए, किसके संबंध में आपकी जो आ, आ, काव्य लक्षण है उसमें, उसके संबंध में इन्होंने कौन सी बात की कही है। देखिए ये बहुत बार पूछा जाता है परीक्षा में, मिलान में आपने देखा होगा कि लगभग इसको बार बार ही पूछा जाता है, ठीक है। शब्दार्थ सहित तो काव्यम गद्यम पद्यम च त्वदिधा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है देखिए, ये कहाँ पर वर्णित है? काव्यालंकार में वर्णित है। इनकी जो प्रमुख रचना है और प्रथम परिच्छेद में है, सोलहवें पृष्ठ में इसको वर्णित किया गया है, ठीक है। आगे ये कहते हैं कि इसका अर्थ क्या है देखिए, शब्द और अर्थ सहित साहित्य काव्य है। तो जहाँ पर देखिए पहले भी हमने बात कही कि संस्कृत आचार्यों ने तीन आधारों पर काव्य के लक्षण किए हैं। तो शब्दार्थ, तो ये देखिए भामह नाम आ गया, शब्द और अर्थ सहित साहित्य क्या है, वही आपका काव्य है, जो गद्य एवं पद्य के भेद दो प्रकार से होता है। तो देखिए काव्य को इन्होंने कितने भागों में रखा, दो भागों में, एक गद्य भाग और दूसरा आपका पद्य में, ठीक है। आगे है देखिए, भामह के समान रुद्रट ने भी काव्य लक्षण स्पष्ट किए हैं और कहा है। तो देखिए भामह और रुद्रट दोनों ने क्या किया है, आपके जो काव्य हैं उनको परिभाषित इन्होंने किया है, उसकी परिभाषा दी हुई है। तो ये भी क्या कहते हैं, सेम कहते हैं, ननु शब्दार्थों काव्यम, कि आपका जो शब्द और अर्थ है वो ही क्या है, काव्य है। ये बात कौन मानते हैं, भामह के पश्चात रुद्रट भी मानते हैं। और रुद्रट का जो समय था देखिए वो क्या था, वो था नौवीं शती, ठीक है। और रुद्रट ने भी काव्यालंकार ही रचना रची है। और ये वाला प्रश्न हो सकता है पूछा जाए आपको यूजीसी नेट की परीक्षा में कि काव्यालंकार शीर्षक से भामह के अलावा किसने रचना रची है, तो वो है आपका रुद्रट। ठीक है, अलंकारवादी ये दोनों हैं। आगे अब हम देख लेते हैं इसके पश्चात जो संस्कृत के अन्य आचार्य हुए हैं, आचार्य दंडी। तो दंडी का जो समय था देखिए ये कौन सा था, सातवीं शती। ठीक है, और इष्ट अर्थ से परिपूर्ण पदावली काव्य का शरीर है। ये कौन मानते हैं, ये दंडी मानते हैं कि जो इष्ट अर्थ से परिपूर्ण है वही पदावली काव्य का शरीर है। तो सबसे पहले काव्य के शरीर की प्रथम बात किस, किसने कही है, देखिए काव्य के शरीर की पहली बात किसने कही, ये आचार्य दंडी ने ही कही है कि काव्य के शरीर को इन्होंने एक तरीके से व्याख्यायित किया है। अगर हम काव्य की बात, आत्मा की बात करें तो वो किसने कही थी, वो वामन ने कही थी। देखिए शरीर बनाया किसने, आपके दंडी ने। ठीक है, उसमें आत्मा किसने भरी, वो भरी वामन ने। इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं। दंडी की परिभाषा अग्निपुराण से काफी मिलती जुलती है। इसमें सिर्फ संक्षेप पाद वाक्यम के स्थान पर शरीरम रखा गया है। तो हो सकता है देखिए इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि आपका जो आचार्य दंडी की परिभाषा है वो किस परिभाषा से मिलती जुलती है, तो वो है अग्निपुराण की परिभाषा से, क्योंकि वहां पर सिंपली ये क्या बोल रहे हैं कि जो पहले के जो दो तीन एक शब्द है देखिए संक्षेपाद वाक्यम, ठीक है, उसके स्थान पर इन्होंने क्या रखा, सिर्फ शरीरम रखा, बाकी इन्होंने एज इट इज वैसी ही परिभाषा रखी है। यहाँ पर देखिए शरीरम तावदिष्ठार्थ व्यवच्छिन्ना पदावली, तो ये बात कहाँ पर है, ये भी आचार्य दंडी की परिभाषा है और इन्होंने सेम एज जैसे आपके किसमें है अग्नि पुराण में रखी गई है वैसी ही परिभाषा इन्होंने दी है। ठीक है, तो ये चीज़ भी हो सकता है पूछी जाए, तो इसलिए आपने इसको याद रखना है, इन्होंने वही चीज़ें कही हैं जो अग्नि पुराण में हैं। ठीक है, आगे अब हम देख लेते हैं इसके बाद काव्य लक्षण में कि जो आचार्य वामन हुए हैं, जिनकी बात मैंने पहले ही आपको कही। ठीक है, तो वामन का समय कब कब था, ये थे आठवीं शती में, और इनकी जो प्रसिद्ध रचना है देखिए कौन सी है, काव्यालंकार सूत्र। तो वामन की जो रचना है है ना, काव्यालंकार सूत्र, उसमें ये क्या कहते हैं देखिए, काव्य शब्दो अयम गुणालंकार साहित्यो शब्दार्थ्योर वर्तते। ठीक है, तो ये कौन कहते हैं, ये वामन कहते हैं काव्य लक्षण के संबंध में। हालांकि ये कहा जाता है कि वामन द्वारा जो काव्य लक्षण है वो स्पष्ट तो नहीं है, लेकिन फिर भी इन्होंने जो काव्य लक्षण की ओर निर्देश दिया है कि इन्होंने आपके आचार्य वामन ने, तो ये क्या कहते हैं देखिए कि अर्थात गुण एवं अलंकार से संयुक्त शब्दार्थ को ये काव्य कहते हैं। तो देखिए गुणों और अलंकारों से युक्त बात को ये क्या कहते हैं, ये उसी को काव्य कहते हैं। ठीक है, किस ओर ये शब्द इशारा करते हैं इनके, देखिए कि कहते हैं कि अलंकार युक्त काव्य ही क्या होता है, वो ग्राह्य होता है और सौंदर्य ही ये अलंकार को मानते हैं, है ना। काव्य तथा सौंदर्य काव्य के दोष रहित गुण और अलंकार से युक्त होने पर ही निर्भर है, ये चीज मानते हैं आपके आचार्य वामन। ठीक है, तो काव्य में गुण अलंकारों को ये क्या बोलते हैं कि ये जरूरी चीजें हैं और यही सबसे बड़ी देन कौन सी मानी जाती है। आगे देखिए कि दंडी द्वारा जो प्रतिपादित काव्य शरीर में आत्मा की स्थापना है ना, ये कौन मानते हैं? ये पहले जो चीज़ मैंने आपको बता दी कि वामन ने ये कही है, और शरीर की बात अगर आएगी तो वो दंडी ने कही है, अगर आत्मा की बात आई है तो वो वामन ने कही है। ठीक है, तो इसके अलावा जो अगले आचार्य हुए हैं देखिए काव्य लक्षण के संबंध में, वो किसका नाम आता है? आनंद वर्धन का। तो आनंद वर्धन का जो समय है देखिए ये नौवीं शती के आसपास थे, और इनकी जो प्रसिद्ध रचना है ध्वन्यालोक, उसमें ये देखिए क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि शब्दार्थ शरीरम तावत् काव्यम, अर्थात शब्द और अर्थ जिसका शरीर है वही क्या है, वही काव्य है। ठीक है, तो वामन की ही भांति इन्होंने भी क्या किया है, काव्य का कोई स्पष्ट लक्षण प्रस्तुत नहीं किया, लेकिन फिर भी परोक्ष रूप से इन्होंने क्या कर दिया कि ध्वनि को काव्य की आत्मा स्वीकार इन्होंने किया है कि इसमें आपका जो ध्वन्यालोक इनकी प्रसिद्ध रचना है नौवीं शती के आसपास की, उसमें ये चीज़ कहती हैं। ठीक है कि शब्दार्थ शरीरम तावत् काव्यम, शब्द और अर्थ क्या है, जिसका शरीर है वही क्या है, काव्य कहते हैं आनंद वर्धन। ठीक है, नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं अगले जो आचार्य हुए हैं, देखिए ये है आचार्य कुंतक। तो कुंतक क्या समझ कहते हैं देखिए, शब्दार्थो सहितो वक्र कवि व्यापारशालिनी बंधे व्यवस्थितो काव्यम, अर्थात वक्र व्यापारशाली और किसी सूत्र में व्यवस्थित शब्दार्थ क्या है, वही काव्य है। तो देखिए इनके कहने का मतलब क्या है कि इनके जो काव्य के लक्षण को हम इस तरीके से कह सकते हैं कि उस शब्दार्थ को काव्य कहते हैं जो एक दूसरे के हित में लगे हुए हों तथा ऐसे बंधन में व्यवस्थित हों जो सहृदयों के लिए आह्लाद हों और कवि के वक्र व्यापार से संयुक्त हों। मूलतः कुंतक को वक्रोक्ति शब्द ही अभिष्ट है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है कि वक्रोक्ति संप्रदाय की स्थापना किसने की थी, आचार्य कुंतक ने की थी। और ये काव्य के लिए भी इसको क्या मानते हैं कि ये ज़रूरी है कि जो कवि कर्म है वो एक तरीके से वक्र है, टेढ़ा मेढ़ा है, या उसको आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि वो आसान काम नहीं है। ठीक है कि जहाँ पर देखिए शब्दार्थ को काव्य कहते हैं जो क्या करता है, एक दूसरे के हित में लगे हुए हों तथा ऐसे साधन में व्यवस्थित हों जो सहृदयों को या पाठकों को क्या करे, आह्लादित करे, आनंदित करे, लेकिन कवि वक्र उसमें क्या हो, संयुक्त हो, है ना, कवि के जो वक्र व्यापार है वो उसमें संयुक्त हो। कुंतक का जो आ, माना जाता है वो कौन सा शब्द है, वो वक्रोक्ति शब्द है। ये चीज़ इसमें महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो कुंतक की जो परिभाषा है वो मैंने आपके बीच में रख दी है। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट के माध्यम से इनको देख सकते हैं या पढ़ सकते हैं। अगर आपने स्क्रीनशॉट नहीं लेना है या फिर आपको नोट डाउन करने में दिक्कत है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हम जो भी चीज़ें पढ़ा रहे हैं उसकी आपको पीडीएफ भी उपलब्ध करवा दी जाएगी और इसके साथ ही साथ इससे रिलेटेड जो भी क्विज़ वगैरह होगा वो हम टेलीग्राम ग्रुप में क्विज़ के जरिए भी वहाँ पर discuss करते हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो यहाँ पर कई बार माइंड से स्किप हो जाती हैं जो मैंने आपको बतानी होती है, लेकिन आपको क्विज़ के जरिए हम उन चीज़ों को कवर अप कर लेते हैं। तो आप चाहें तो टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। चलिए अब हम देख लेते हैं कि अन्य जो आचार्य हैं संस्कृत के मम्मट, ये क्या कहते हैं, ये लिखते हैं कि तददोषो शब्दार्थो सगुणावलंकृति ही पुनः कवापि। तो देखिए जो आपके आचार्य मम्मट की परिभाषा है ये बहुत ही महत्वपूर्ण और उपयोगी तर्कसंगत परिभाषा इसको माना जाता है। देखिए किस आधार पर इसको तर्कसंगत माना जाता है, क्योंकि ये कहते हैं कि तददोषो शब्दार्थो सगुणावलंकृति पुनः कवापि, अर्थात काव्य वह शब्द तथा अर्थ है जो दोषहीन गुण से अलंकृत तथा कभी-कभी अलंकारहीन होता है। तो देखिए ये काव्य को कौन-कौन सी चीज़ें मानती है कि उसमें अलंकार होते भी हैं और नवी नहीं भी होते हैं, दोषहीन गुण से अलंकृत होता है। ठीक है, शब्द और अर्थ इसमें समाहित रहते हैं। तो सिंपली आप इसमें मान सकते हैं कि मम्मट ने जो काव्य के लक्षण कितने माने हैं, चार प्रसिद्ध लक्षण माने हैं। कौन कौन से देखिए, सबसे पहले इन्होंने माना शब्दार्थो, मतलब शब्द और अर्थ का उसमें क्या होता है, योग होता है। ठीक है, तो जो आचार्य भामा हुए हैं, वामन हुए हैं, चाहे रुद्रट है ना, इनका इन्होंने क्या किया था, अनुसरण किया था। और इस मत के अनुसार काव्य न तो शब्द के सौष्ठव का परिमाण है और न ही अर्थ सौंदर्य का। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि शब्द और अर्थ दोनों ही क्या है, वो काव्य की सृष्टि करते हैं, किसी एक को छोड़ा नहीं जा सकता कि दोनों चीज़ें क्या है, ज़्यादा महत्वपूर्ण है या बराबर एक दूसरे के पैरेलल चलने वाली हैं। ठीक है, तो ये है पहला लक्षण शब्दार्थ। दूसरा ये कहते हैं अदोषो। अदोषो का मतलब है अदोष, मतलब दोषहीन, जिसमें कोई दोष ना हो। और इसके आधार पर इनकी थोड़ी सी कई बार आलोचना भी की जाती है, क्योंकि काव्य में दोष होना जरूरी भी है, एक तरीके से वो रहता ही रहता है, है ना। तो इस आधार पर इनकी थोड़ी सी आलोचना होती है और ये कहते हैं कि जो काव्य है वो दोषहीन होता है। अगला है कि सगुणों। सगुणों का मतलब है कि गुणयुक्त, तो काव्य में गुण होंगे ही होंगे, वो चीज़ क्या है, वो काव्य में निहित होती है। और आखिरी जो चौथी चीज़ ये कहते हैं अरल अनलंकृति पुनः कवापि, अलंकार काव्य का आवश्यक तत्व नहीं। तो ये मानते हैं कि अलंकार काव्य के लिए ज़रूरी भी नहीं है, अगर है तो तब भी ठीक है। तो ये चार चीज़ें मानते हैं आपके आचार्य जो मम्मट हुए हैं वो, और इनकी आपकी जो परिभाषा है वो ज़्यादा तर्कसंगत मानी जाती है, ये चीज़ आपने याद रखना है। इसके अलावा आगे हम देख लेते हैं कि संस्कृत के जो आचार्य हुए हैं विश्वनाथ, जिनको कविराज भी कहा जाता है, देखिए कविराज विश्वनाथ, ये कहते हैं वाक्य रसात्मकम काव्यम। ठीक है, तो इनका देखिए कहने का मतलब क्या है कि रसात्मक वाक्य क्या है कि रस से जो परिपूर्ण वाक्य है वही काव्य है। तो इस परिभाषा को लेकर के बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी है। बाबू गुलाब राय ने इस परिभाषा को स्पष्ट करते हुए कहा है कि वाक्य से कला पक्ष तथा रसात्मक से अनुभूति पक्ष की अभिव्यंजना होती है। लेकिन जो डॉक्टर भगीरथ मिश्र है उनके अनुसार देखिए ये क्या है कि यदि रस को ही काव्यार्थ लें तो काव्य का जो क्षेत्र है वो बहुत ही संकीर्ण हो जाएगा। तो ये चीज़ भी कहीं ना कहीं सत्य साबित होती है कि अगर हम यही मान के चलें कि रस को ही काव्य कहा जाए तो ये कहते हैं कि आपके जो बिहारी और केशव की जो रचनाएं हैं वो तो उस पर समाहित ही नहीं होंगी, क्योंकि बिहारी और केशव ने अपने जो काव्य में अलंकारों को रखा हुआ है, उसका प्रतिपादन किया है। तो इस आधार पर कह सकते हैं कि वो तो रचनाएं उसमें आएंगी ही नहीं काव्य में। तो अगर उस तरीके से देखा जाए तो उनका जो क्षेत्र है वो बहुत ही संकीर्ण माना जाता है। लेकिन बाबू गुलाब राय ने माना है कि ये काव्य के कला पक्ष तथा रसात्मक दोनों चीज़ों को इसमें समाहित किया जा सकता है अभिव्यंजना के आधार पर। ठीक है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है। आप चाहें तो आपके पास अगर डॉक्टर भगीरथ मिश्र की पुस्तक है वहाँ पर इस चीज़ को विस्तार से पढ़ सकते हैं। जो मेन चीज़ थी वो मैंने आपको यहाँ पर रख दी है। आगे अब हम देख लेते हैं इसके बाद जो संस्कृत के अन्य आचार्य हुए हैं पंडित राज जगन्नाथ, ये आखिरी हैं। देखिए इन्होंने क्या परिभाषा दी है। ये कहते हैं रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम, अर्थात रमणीय अर्थ का प्रतिपादन करने वाला शब्द ही क्या है, वो काव्य है। तो ये परिभाषा भी बहुत ही तर्कसंगत मानी जाती है, है ना। यह लक्षण अन्य लक्षणों से काफ़ी उपयुक्त माना जाता है पर पूर्णतः सही नहीं। तो देखिए पूर्णतः सही इसको क्यों नहीं माना जाता है, इसमें थोड़ा सा परिवर्तन किया जा सकता है। ये चीज़ भी जो आपके बाद के आलोचक हुए हैं उन्होंने इस चीज़ को स्वीकार किया है कि रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्दार्थ हो काव्यम अगर यहाँ पर होता तो वो ज़्यादा बेटर होना था, क्योंकि इन्होंने रमणीयार्थ जो आपका प्रतिपादक का शब्द रखा है तो इनके अनुसार क्या है कि जो शब्द है वो जो रमणीय अर्थ प्रदान करता है वो ही क्या है, काव्य है। तो यहाँ पर जो विद्वान ये कहते हैं कि जो ठीक है आपको रमाने वाला अर्थ तो मिल गया, लेकिन वो शब्द नहीं, वो वाक्य होना चाहिए। तो वाक्य से ही आपका जो काव्य है वो ज़्यादा समृद्ध होना था, या जो शब्दार्थ है देखिए उसका जो अर्थ है वो क्या होना था, या चाहिए था, वो यहाँ पर होना चाहिए था, है ना। तो यहाँ पर जो आपके रमणीयार्थ प्रतिपादकम वाक्यम काव्यम, ये डॉक्टर भगीरथ मिश्र की पुस्तक में आपको मिल जाएगा कि इस तरीके से इसकी परिभाषा जो है वो सर्वमान्य हो सकती थी, है ना, जो पंडित राज जगन्नाथ के अनुसार मानी जाती है। तो इन परिभाषाओं से प्रश्न पूछा जाता है कि किस विद्वान ने कौन सी परिभाषा दी है और किस आचार्य ने कौन सी परिभाषा दी है। तो इन परिभाषाओं को आपने याद रखना है काव्य लक्षण के संबंध में। काव्य लक्षण के आधार पर तीन आधारों पर काव्य लक्षणों की परिभाषाएं की जाती हैं। कौन कौन से आधार हैं वो मैंने आपको बता दिए, और दूसरा कौन सा कवि आचार्य पहले आता है कौन सा बाद में आता है, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। और किस चीज़ में वर्णित, किस रचना में कौन सी चीज़ वर्णित है ये तो आपको मालूम होना ही चाहिए। ठीक है, अब हम देख लेते हैं कि जो सर्वमान्य मत है या किसको ज़्यादा उचित माना जाता है। तो यहाँ पर देखिए मम्मट और जगन्नाथ ने काव्य की जो परिभाषाएं दी हैं वे काफ़ी उपयुक्त और तर्कसंगत मानी जाती हैं। यदि हम भारतीय काव्य लक्षण का विवेचन करें तो कौन कौन से तत्व सामने आते हैं। देखिए शब्द और अर्थ आता है, शब्द मात्र भी आया, रीति की बात भी हुई, ध्वनि की बात भी हुई, वक्रोक्ति की भी, रस की भी, दोष की, दोषरहित गुण अलंकार युक्त शब्द और धर्म। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, जैसे आपका रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द, तो ये चीज़ें पूरा इनकी परिभाषाओं को पढ़ने के पश्चात हमारे सामने आई कि काव्य में कौन कौन सी चीज़ें महत्वपूर्ण होती है। देखिए शब्द और अर्थ होता ही है, शब्द मात्र भी रहता है, ध्वनि, रीति, वक्रोक्ति, रस, ये जो जितनी भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं ये कहीं ना कहीं किसी न किसी आचार्य ने अपने काव्य में मानी हैं। ठीक है, अगर हम संक्षेप में कहें कि शब्द और अर्थ दोनों की रमणीयता से युक्त वाक्य रचना को काव्य कहते हैं। अगर हमसे कोई पूछे कि क्या है तो हमें ये वाला इस उत्तर को हम दे सकते हैं कि शब्द, अर्थ अथवा दोनों की रमणीयता से युक्त वाक्य क्या है, वाक्य रचना को हम काव्य कह सकते हैं। तो ये प्रमुख एक चीज़ें थी काव्य लक्षण के संबंध में। आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा कि काव्य लक्षण के बारे में जो आपके संस्कृत के आचार्य थे वो क्या क्या कहते हैं और उनके आधार पर हम संक्षेप में कौन सी चीज़ कह सकते हैं। अगर आपको कुछ भी डाउट है दोस्तों तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कह सकते हैं, साथ ही साथ टेलीग्राम में भी आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।